हे गाइज, मैं कुंदन सिंह आप लोगों के बीच फिर से उपस्थित हुए हैं जीके का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसको समझते हैं। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो पंजाब केसरी लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डिगामा भारत कब आया था? यानी कि वास्को डिगामा भारत कब आया था? वास्को डिगामा भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। अगर आप लोग से कोई पूछ दे वास्को डिगामा भारत कब आया था, तो आप लोग क्या बोलिएगा? वास्को डिगामा भारत चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। ओके, और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जयपुर में स्थित है। हवा महल जो है जयपुर में स्थित है। ओके, आ, हमें जहाँ तक लग रहा है जो बहुत सारे बच्चे को ये पहले से ही पता होगा जो हवा महल कहाँ पे है। ओके, ये क्योंकि ये बहुत बच्चा मतलब छोटे क्लास से ये सब चीज़ पढ़ाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? गाइस इसका answer होगा अर्थशास्त्र पुस्तक नामक पुस्तक चाणक्य ने लिखे हैं, जिसे कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता था, चाणक्य। ओके, चाणक्य जो है अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखे हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो इसका answer होगा गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? इसका answer होगा Ganga dolphin. Okay, next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है, राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी समय तक है? देखिए राष्ट्रगान, राष्ट्रगान जो है ये नहीं जो हम अपने मन से गा सकते हैं जितना देर में हमारा खत्म हो, नहीं, ये आ, कानून के विरुद्ध है। कहने का मतलब ये हुआ मेरा, जो राष्ट्रगान जो है ना उसका गाने का एक समय सीमा निश्चित किया गया है। जो सीमा निश्चित है वो है आपको बावन सेकेंड, यानी कि राष्ट्रगान जब हम लोग गाते हैं तो हम लोगों को राष्ट्रगान को बावन सेकेंड में ही खत्म कर देना है। ओके, बावन सेकेंड से ज़्यादा समय नहीं लेना है। चलिए आ, हम आशा करते हैं आप लोग ये समझ पाए होंगे अभी जो हम बताए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो आविष्कार, एक्सरे का आविष्कार राटजन, राटजन ने किए थे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस चौदह सितंबर को मनाया जाता है। अगर आप लोग कोई पूछ दे हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो आप लोगों को उसका answer देना है चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है।
गाइज आशा करते हैं हम जो ये बता रहे हैं आप लोगों को समझ आ, आया हो। और इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, नॉलेज के लिए हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। चैनल का नाम है Kundan GS research center, जिससे इसी तरह का वीडियो हम बना बना के डालते रहते हैं। और कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या कोई किसी चीज़ पे वीडियो आप लोगों को चाहिए, किसी के बारे में जानकारी चाहिए तो वो भी आप लोग हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं। तो हम कोशिश करेंगे जो आप लोगों को हम नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ का जिक्र करें। धन्यवाद।